कम समय में कुछ टेस्टी सा खाना है तो आप ये चीज़ टोस्ट एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत टेस्टी लगते हैं और बहुत ही कम समय में तैयार हो जाते हैं ये। Hey guys, welcome back to renukirasoyi। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है देन डू सब्सक्राइब, और अगर आप मुझे फेसबुक पर देख रहे हैं तो मुझे फॉलो करें। cheesetoast बनाने के लिए हम इन सब का यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पर लिया है मैंने लगभग एक कप मोज़रेला चीज़। ये जो चीज़ है ये होममेड है, इसकी रेसिपी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, आप वहाँ से देख सकते हैं या फिर आप इसे मार्केट से भी परचेज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने चीज़ को ग्रेट कर लिया है और यहाँ पर लिया है मैंने one tablespoon oregano and one tablespoon chilli flakes, दोनों को मैंने मिक्स कर लिया है। चिली फ्लेक्स एंड ओरिगेनो दोनों ही आपको मार्केट में इजीली मिल जाते हैं। और यहाँ पर मैं यूज़ करूँगी वाइट ब्रेड का, ये फ्रेश ब्रेड है, इसी के साथ मैं यूज़ करूँगी सॉल्टेड बटर। तो सबसे पहले मैं इस बटर को मोज़रेला चीज़ में मिक्स कर लूँगी और इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूँगी चिली फ्लेक्स एंड ओरिगेनो। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा सॉल्ट भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने सॉल्टेड बटर यूज़ किया है तो मैं सॉल्ट यूज़ नहीं करूँगी इसमें। अब इसे अच्छे से मिक्स करना है इसको। मैंने इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है, ये देखिए। और जो टॉपिंग है वो हमारी रेडी है। अब यहाँ पर ब्रेड लेना है और ब्रेड पर इस टॉपिंग को हमें स्प्रेड करना है इवनली। इस तरह से इसे स्प्रेड करना है, अच्छे से फैलाना है। और यहाँ पर मैंने एक पैन को गर्म करने के लिए रखा है, इसमें मैं ऐड कर दूँगी थोड़ा सा बटर और इस बटर से हमें इस पैन को ग्रीस करना है इस तरह से। अब जो हमने ब्रेड तैयार किया है उसे मैं पैन में रख दूंगी और इसे अब मुझे लिड से ढकना है। लो फ्लेम पर इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए हमें ऐसे ही रखना है, जिससे कि इसकी जो चीज़ है वो मेल्ट हो जाए। एज यू कैन सी कि जो चीज़ है वो मेल्ट हो चुकी है। तो अब हम इसे हटाकर देखेंगे, ये देखिए। अगर आपको लगता है कि चीज़ फिर भी मेल्ट नहीं हुई है तो आप इसे थोड़ी देर के लिए और एज इट इज़ ढककर रखें। अब मैं इसे निकाल लूँगी और सर्व करूँगी प्लेट में। cheesetoast रेडी है सर्व करने के लिए। आप इसे एज इट इज़ खा सकते हैं या फिर आप इसके छोटे-छोटे पीसेस भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर पिज़्ज़ा कटर से इसको ट्रायंगुलर शेप में कट कर लूँगी और आप देख सकते हैं कि जो चीज़ है वो प्रॉपरली मेल्ट हो चुकी है। ये देखिए, मुंह में पानी आ गया ना देखते ही। इसी तरीके से मैं बाकी के टोस्ट तैयार करूँगी। बस हमें पैन पे थोड़ा सा बटर ग्रीस करना है और जो हमने टॉपिंग लगाकर ब्रेड तैयार किया है उसे ढक कर रखना है एक से डेढ़ मिनट के लिए, वो भी लो फ्लेम पर। और cheesetoast बनकर तैयार हो जाता है। बहुत ही झटपट रेसिपी है ये।
झटपट से तैयार हो जाता है चीज़ टोस्ट और खाने में बहुत यमी लगता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें अगर आपने पहले कभी ट्राई नहीं किया है। छोटी छोटी भूख के लिए या फिर इवनिंग स्नैक के लिए ये परफेक्ट रेसिपी है, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको चीज़ टोस्ट बनाने की मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बने रहें हमारे साथ ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस के लिए। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Take care, bye bye.